दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसमें इतने बेहतरीन इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है जो आपकी स्किन की हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला है। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा खीरे का जूस, जिसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच चावल का आटा। सेकेंड इंग्रेडिएंट जो ऐड करने वाले हैं वो है एक चम्मच बेसन। बेसन और चावल का आटा दोनों ही हमारी स्किन में एक बहुत बेहतरीन ब्राइटनिंग इफेक्ट लेकर आते हैं। थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी नहीं है तो किचन हल्दी का इस्तेमाल कम मात्रा में कर सकते हैं। अब जो सबसे खास इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड कर रहे हैं वो है हनी। हनी हमारी स्किन में मॉइस्चर के कंटेंट को इंक्रीज करता है, हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये तैयार हो गया है हमारा एक ऐसी रेमेडी जो आपकी स्किन में एजिंग से रिलेटेड साइंस से फाइट करने वाली है। अब आपको बिल्कुल क्लीन फेस पे इसको अप्लाई कर लेना है। तो एक्चुअली होता क्या है, सर्दियों के मौसम में हम पानी पीना कम कर देते हैं, प्यास कम लगती है, जिसकी वजह से हमारी स्किन ड्राई, डल और काली सी दिखाई पड़ने लगती है। चाहे कितनी भी सर्दी क्यों ना हो, हमें अपने वाटर इंटेक कम नहीं करना चाहिए। इसलिए यहाँ पर इस रेमेडी में मैंने खीरे के जूस का इस्तेमाल किया है, जिसमें वाटर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और यही खीरे का जूस की जो वाटर कंटेंट है आपकी स्किन में हाइड्रेशन को बढ़ाने वाला है और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करने वाला है। इसके अलावा हमने इस्तेमाल किया है इसमें चावल के आटे और बेसन का, जो हमारी स्किन में देने वाला है एक वाइटनिंग ब्राइटनिंग इफेक्ट। और आपकी स्किन अगर ढीली हो गई है तो बेसन उसको टाइट करने का काम करेगा। दाग धब्बों पिगमेंटेशन पे चावल का आटा वर्क करेगा। कस्तूरी हल्दी अगर आपको पिंपल्स स्पॉट्स की प्रॉब्लम है तो उस पर भी वर्क करने वाला है। और शहद, शहद तो भरपूर है anti Ageing प्रॉपर्टी से, तो अगर आपकी स्किन पे फाइन लाइंस रिंकल्स की प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, डार्क स्पॉट्स बढ़ते जा रहे हैं, एजिंग साइंस शो होने लगे हैं, तो शहद इन सभी चीज़ों में आपकी स्किन पे वर्क करके आपको एक नई स्किन या नया निखार जो आपका कहीं खो गया है वो आपको वापस लौटाने वाला है। तो इस रेमेडी को आप अल्टरनेट डेज पे ट्राई कर सकते हैं या हफ्ते में दो बार भी लगा सकते हैं। इंस्टेंट रिजल्ट नहीं मिलते हैं, थोड़ा सा पेशेंस के साथ रेमेडी को फॉलो करना पड़ता है। तो ये जब आपको फेस पैक लगे या कि सॉलिडिफाई हो गया है, सेमी सॉलिड सा है, तब आपको इसको हाथों में पानी लेकर मसाज करते हुए रिमूव करना है। कभी भी एकदम ड्राई फेस पैक को आपको बहुत रगड़ कर रिमूव करना नहीं होता है, स्किन और ड्राई हो सकती है। तो हल्के हाथों से उसको गीला कर लीजिए और मसाज करने के बाद आराम से वॉश कर लीजिए और देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। बस मैं जैसा मैंने बोला कि पेशेंस की ज़रूरत होती है, तो रेमेडी के इंग्रेडिएंट्स ज़रूर देख लीजिएगा आपको सूट करते हैं या नहीं और आपकी स्किन का टाइप क्या है, क्योंकि कई बार हम कुछ ऐसी चीज़ें ट्राई कर लेते हैं जो हमारी स्किन को सूट नहीं करती और हमें लगता है कि क्या बकवास सी रेमेडी है। तो ज़रूर से आ, अपने इंग्रेडिएंट्स को चेक करिएगा और स्किन टाइप को एक बार ज़रूर से ध्यान में रखिएगा, इसके बाद ही किसी रेमेडी को फॉलो करिएगा।
तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर से बताइएगा, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.